दोस्तों, आज हम आपके साथ अलग अलग फ्लेवर में TRUFFLE की रेसिपियां शेयर करने आए हैं। ये सभी ट्रफल्स आप चुटकियों में बनाकर तैयार कर सकते हैं। इन सभी ट्रफल्स को बना करके आप अपना खुद का बिजनेस या फिर इन्हें गिफ्ट कर सकते हैं। TRUFFLE को सेल करके आप सौ नहीं, दो सौ नहीं, हजारों लाखों रुपए कमा सकते हैं। TRUFFLE की कैसे पैकेजिंग कर सकते हैं, आप इसकी सेल्फ लाइफ को कैसे ज़्यादा कर सकते हैं या फिर आप इसकी कॉस्ट किस तरीके से फिक्स कर सकते हैं, यह सब डिटेल आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। अलग अलग फ्लेवर में TRUFFLE बना करके आप अपना खुद का वेरिएशन भी कर सकते हैं। TRUFFLE में यूज होने वाले liquid glucose को बनाना बताया जाएगा, जिससे आप घर पर आसानी से मार्केट जैसा liquid glucose बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देर किस बात की है, अलग अलग फ्लेवर में बने ट्रफल्स की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। आज मैं सबसे पहले STRAWBERRY TRUFFLE बनाकर तैयार करूंगी। इसके लिए मैं ले रही हूँ दो बड़े चम्मच Amul cream. अगर आप घर के लिए TRUFFLE बनाकर तैयार कर रहे हैं तो आप Amul cream को स्किप करके घर की मलाई बिना लम्प्स वाली ले सकते हैं। आपकी घर की मलाई में कोई लम्प्स नहीं होना चाहिए, एकदम चिकनी होनी चाहिए। आप Homemade Amul cream को घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। इसके बाद मैं ले रही हूँ बारीक कटी हुई cranberry. ये देखिए cranberry का पैकेट आता है। आपको एक बड़ा चम्मच cranberry को लेकर छोटे छोटे टुकड़ों में कट करना है। आधा बड़ा चम्मच Strawberry crush लेना है। Strawberry crush आप कोई सी भी ब्रांड का ले सकते हैं। मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच Coco बटर ले रही हूँ। Coco बटर को स्किप करके आप यहाँ पर मेल्ट amul butter ले सकते हैं। Coco बटर से TRUFFLE का फ्लेवर एकदम मार्केट जैसा बनकर तैयार होता है। Coco बटर की सेल्फ लाइफ ज़्यादा होती है और amul butter की सेल्फ लाइफ कम होती है। इसके बाद मैं ले रही हूँ एक छोटी चम्मच liquid glucose. Liquid glucose truffle को सॉफ्ट बनाता है और इसकी सेल्फ लाइफ को बढ़ाने का काम करता है। जिस तरीके से चाशनी से बनी हुई बर्फ़ी में चाशनी बर्फ़ी की सेल्फ लाइफ को ज़्यादा करती है, वही काम liquid glucose करता है। यहाँ पर मैं घर का बना हुआ liquid glucose यूज कर रही हूँ। इसके बाद मैं ले रही हूँ Strawberry essence. Essence आप कोई से भी ब्रांड का ले सकते हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच एसेंस आपको बाउल में डालना है। इसमें डालने के लिए मैं ले रही हूँ जेल कलर। यहाँ पर मैं पिंक और रेड जेल कलर की एक एक ड्रॉप डालूंगी। कलर ऑप्शनल में आप इसको स्किप कर सकते हैं। अगर आप घर के लिए TRUFFLE बनाकर तैयार कर रहे हैं तो कलर को आप स्किप कर सकते हैं। आपको अपने यही TRUFFLE सेलिंग करने के लिए बनाने हैं तो आप इसमें कलर डालिएगा। कलर डालने से आपके TRUFFLE और भी ज़्यादा यूनिक दिखाई देंगे। यहाँ पर मैं आपको दिखाने के लिए कलर डाल रही हूँ। पिंक और रेड जेल कलर की एक एक ड्रॉप डालने के बाद इन सबको करना है आपस में अच्छे तरीके से मिक्स। Homemade liquid glucose को स्किप करके आप यहाँ पर रेडीमेड liquid glucose ले सकते हैं। घर पर liquid glucose कैसे बनाया जाता है उसकी रेसिपी देखने के लिए आप हमारी इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। अलग अलग फ्लेवर के TRUFFLE बनाने के बाद मैं इस वीडियो में लास्ट में आपके साथ liquid glucose की रेसिपी शेयर करूंगी। हमारी रेसिपी से बना liquid glucose आपको एकदम मार्केट जैसा दिखाई देगा।
इन सबको मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है। अब मैं इसको एक साइड में रखते हुए दूसरा बाउल ले रही हूँ। दूसरे बाउल में मैं डाल रही हूँ आधा कप रूम टेम्परेचर वाली मेल्ट white chocolate. यहाँ पर मैंने वाइट कंपाउंड चॉकलेट ली है। आप यहाँ पर चॉकलेट कोई सी ब्रांड की ले सकते हैं। मैं यहाँ पर टू एम ब्रांड की white chocolate यूज़ कर रही हूँ। चॉकलेट को मेल्ट करने के बाद आपकी चॉकलेट एकदम रूम टेम्परेचर पर आ जानी चाहिए, तभी आपको चॉकलेट को बाउल में डालना है। अब मैं white chocolate में डाल रही हूँ स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का मिक्सचर। यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है, TRUFFLE बनाते समय आप जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज कर रहे हैं वे सब रूम टेम्परेचर पर होने चाहिए। यूज होने वाले सभी इंग्रेडिएंट्स न तो ठंडे होने चाहिए और न ही गर्म होने चाहिए। इन दोनों को करना है आपस में मिक्स। मिक्स हो जाने के बाद यहाँ पर आपका स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में TRUFFLE बनाने का मिक्सचर रेडी हो जाएगा। इसी तरीके से आप कोई सी भी बेरी फ्लेवर में TRUFFLE बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आप ब्लूबेरी TRUFFLE बनाकर तैयार करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ब्लूबेरी एसेंस लेना है और उसके साथ ब्लू कलर लेना है और साथ साथ ड्राई ब्लूबेरी के छोटे छोटे टुकड़े करके डालने हैं। जिस तरीके से मैंने cranberry के छोटे छोटे टुकड़े करके डाले थे, उसी तरीके से ब्लूबेरी के भी छोटे छोटे टुकड़े करके डालने हैं। मैंने इन दोनों को अच्छे तरीके से मिला दिया है। अब मैं इसको क्लिंग रैप करूँगी। मार्केट में आपको क्लिंग रैप आसानी से मिल जाएगा। ये देखिए, इस टाइप का क्लिंग रैप आता है। क्लिंग रैप से आपको अपने इस TRUFFLE वाले मिक्सचर को कवर करके रखना है। क्लिंग रैप को स्किप करके आप इसको फॉइल पेपर से भी कवर कर सकते हैं। आपको अपने क्लिंग रैप को मिक्सचर से छुआते हुए रैप करना है, यानी कि आपका मिक्सचर क्लिंग रैप से टच होना चाहिए। इसमें बिल्कुल भी हवा पास नहीं होनी चाहिए। अगर हवा पास होती है तो आपका मिक्सचर जो है वह कड़क हो जाएगा। क्लिंग रैप से रैप करके मैं इसको आधा से एक घंटे के लिए रखूँगी फ्रिज में। जब तक आपका यह मिक्सचर फ्रिज में रखने के बाद पूरी तरीके से सेट नहीं हो जाता, तब तक आपको इसे फ्रिज में से बाहर नहीं निकालना है। मौसम के हिसाब से इसको सेट होने में आपको आधा से एक घंटा या फिर एक से दो घंटे लग सकते हैं। गर्मी के मौसम में यह देर से सेट होता है और सर्दी में जल्दी सेट हो जाता है। मैंने इसको क्लिंग रैप कर दिया है। अब मैं इसके सेट होने तक इसको फ्रिज में रखूँगी। इसके सेट होने में आपको आधा से एक घंटा या फिर एक से दो घंटे का समय लग सकता है। फ्रिज में रखने के बाद जब यह पूरी तरीके से सेट हो जाएगा तब मैं इससे TRUFFLE बनाकर तैयार करूँगी। जितना मेरा स्ट्रॉबेरी मिक्सचर सेट होगा इतना मैं दूसरे फ्लेवर का TRUFFLE मिक्सचर बनाकर तैयार करूँगी। अब मैं नटेला हेजलनट TRUFFLE बनाकर तैयार कर रही हूँ। नटेला हेजलनट TRUFFLE बनाने के लिए आपको एक और आधा बड़ा चम्मच Amul cream लेनी है। नटेला हेजलनट TRUFFLE खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा औसम है। यह TRUFFLE बड़े और बच्चों सभी को ही बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला TRUFFLE है। एक बड़ा चम्मच Amul cream डालने के बाद मैंने इसमें आधा बड़ा चम्मच Amul cream और डाल दी है।
अब मैं इसमें नटेला डालने वाली हूँ, एक बड़ा चम्मच और एक छोटी चम्मच नटेला डालूँगी। नटेला आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। एक बड़ा चम्मच नटेला डालने के बाद मैं इसमें एक छोटी चम्मच नटेला और डाल रही हूँ। ये देखिए, इस टाइप की नटेला की बोतल आती है, ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच liquid glucose. TRUFFLE बनाने के लिए liquid glucose को डालना कंपलसरी है। इससे आपके TRUFFLE का टेक्सचर अच्छा बनता है और यह TRUFFLE की सेल्फ लाइफ को ज़्यादा करता है। एक छोटी चम्मच Coco बटर डाल रही हूँ, आप amul butter ले सकते हैं। Coco बटर आप कोई सी भी ब्रांड का ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने मोडे ब्रांड का Coco बटर यूज किया है। आधी छोटी चम्मच वनीला एसेंस डालना है। मैं यहाँ पर एक और आधा बड़ा चम्मच हेजलनट के छोटे छोटे टुकड़े करके डाल रही हूँ। हेजलनट आपको मार्केट में या फिर जहाँ पर केक बनाने का सामान मिलता है वहाँ पर आसानी से मिल जाएगा। यहाँ पर आपको रोस्टेड हेजलनट्स लेने और उसके छोटे छोटे टुकड़े करने हैं। ये देखिए, मार्केट में इस टाइप के हेजलनट्स आते हैं। यहाँ पर आपको अपने हेजलनट्स को हल्का सा रोस्ट करके इसके छोटे छोटे टुकड़े करने हैं। इन सबको करना है आपस में अच्छे तरीके से मिक्स। जब तक आपका liquid glucose अच्छे तरीके से घुल नहीं जाता तब तक इसको मिक्स करना है। नटेला हेजलनट TRUFFLE खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। एक बार बनाने के बाद आप इसे बार बार बनाना पसंद करोगे। यह देखिए, ये सब अच्छी तरीके से मिक्स हो गए हैं। अब मैं इसमें डालूंगी मेल्ट मिल्क चॉकलेट। यहाँ पर आपको आधा cup melt milk compound chocolate लेनी है। मिक्सचर में डालने से पहले आपकी चॉकलेट एकदम रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए। TRUFFLE बनाने के लिए मैं जितनी भी चॉकलेट यूज करूँगी वे सब टू एम ब्रांड की चॉकलेट यूज करूँगी। चॉकलेट आप अपने टेस्ट के हिसाब से कोई सी भी ब्रांड की ले सकते हैं। मैंने मिल्क चॉकलेट को इसमें डाल दिया है। अब मैं इन दोनों को करूँगी आपस में अच्छे तरीके से मिक्स। मिक्स करने के बाद यहाँ पर हमारा नटेला हेजलनट TRUFFLE का मिक्सचर रेडी हो जाएगा। नटेला हेजलनट TRUFFLE खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। मैं इसको बार बार बनाना पसंद करती हूँ। ये देखिए, दोनों मिक्सचर आपस में अच्छे तरीके से मिक्स हो गए। अब मैं इसको करूँगी क्लिंग रैप। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था, क्लिंग रैप को मिक्सचर से टच करते हुए इसको रैप करना है। आपके अपने इस मिक्सचर में बिल्कुल भी हवा नहीं लगनी चाहिए। जहाँ से भी हवा पास होएगी आपका मिक्सचर फ्रिज में रखने के बाद कड़क होना शुरू हो जाएगा। इसलिए आपको ध्यान में रखना है, आपके अपने इस पूरे मिक्सचर के ऊपर क्लिंग रैप टच होना चाहिए। क्लिंग रैप से रैप करके मैं इसको भी फ्रिज में सेट होने के लिए रखूँगी। मौसम के हिसाब से इसको सेट होने में आधा से एक घंटा या फिर एक से दो घंटे का समय लग सकता है। बाउल को फ्रिज में रखने के बाद आपको इसे आधा घंटे के बाद थोड़ी थोड़ी देर में चेक करते रहना है कि आपका मिक्सचर सेट हुआ या नहीं। ये देखिए, मैंने इसको क्लिंग रैप कर दिया है। अब मैं इसको रखूँगी फ्रिज में। आपको अपने मिक्सचर को फ्रीजर में नहीं रखना है, फ्रिज में रखना है। सेट हो जाने के बाद मैं इसे TRUFFLE बनाकर तैयार करूँगी।
मिक्सचर के सेट होने तक अब मैं पिना कोलाडा TRUFFLE के लिए मिक्सचर रेडी करके रखूँगी। पिना कोलाडा TRUFFLE बनाने के लिए आपको लेने दो बड़े चम्मच Amul cream. Amul cream या घर की मलाई कुछ भी ले सकते हैं। घर की मलाई में कोई लम्स नहीं होना चाहिए। अगर आप सेलिंग पर्पज़ से TRUFFLE बनाकर तैयार कर रहे हैं तो आपको लेनी है Amul cream. मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच Amul cream को बाउल में डाल दिया है। अब मैं ले रही हूँ Homemade एक छोटी चम्मच liquid glucose. घर पर liquid glucose बनाने के बाद आपको मार्केट से liquid glucose लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, इतना अच्छा बनकर तैयार होता है। एक छोटी चम्मच Coco बटर बटर को मेल्ट करके लेना है रूम टेम्परेचर पर। इसके बाद मैं इसमें डालने वाली हूँ पाइन एप्पल एसेंस। एसेंस आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। एक आठवां छोटी चम्मच एसेंस ले रही हूँ। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट, गोले का बुरादा, ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। गोले का बुरादा आपको मार्केट का लेना है, घर का बना हुआ नहीं लेना। अगर आपको इसमें कलर देना है तो आप इसमें एक ड्रॉप येलो कलर की डाल सकते हैं। कलर ऑप्शनल में यहाँ पर मैं आपको दिखाने के लिए येलो जेल कलर की एक ड्रॉप डाल रही हूँ। इन सबको बाउल में डालने के बाद करना है आपस में अच्छे तरीके से मिक्स। liquid glucose के घुल जाने तक आपको इसे मिक्स करना है। पीना कोलाडा फ्लेवर जो खाने में बहुत ज़्यादा यमी होता है। पीना कोलाडा फ्लेवर में बने हुए TRUFFLE खाने में बहुत ज़्यादा यमी होते हैं। ये देखिए, मैंने थोड़ी देर में ही इन सबको कर दिया है आपस में अच्छे तरीके से मिक्स। अब मैं इसमें डालूँगी melt white chocolate. आधा cup melt white compound chocolate डाल रही हूँ। चॉकलेट आपकी एकदम रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए। आप जितने अच्छे ब्रांड की चॉकलेट यूज करते हैं, आपका TRUFFLE भी खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। white chocolate और मिक्सचर को करना है आपस में अच्छे तरीके से मिक्स। यहाँ पर आप जेल कलर को स्किप करके पाउडर वाले कलर भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर हमने स्ट्रॉबेरी ट्रफल मिक्सचर को अलग अलग बाउल में मिक्स किया था। आप अलग अलग बाउल में मिक्स कर सकते हैं या फिर इस तरीके से एक बाउल में भी मिक्स कर सकते हैं। बस यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है, चॉकलेट आपको सबसे लास्ट में डालनी है। पहले आपको फ्लेवर्ड मिक्सचर रेडी करना है, उसके बाद इसमें चॉकलेट मिक्स करनी है। Pina colada truffle mixture ready हो गया है। अब मैं इसको कर रही हूँ क्लिंग रैप। पूरे मिक्सचर को ऊपर से छूते हुए क्लिंग रैप करना है। क्लिंग रैप करके मैं इसको भी सेट होने के लिए फ्रिज में रखूँगी। आधा घंटे के बाद आपको इसे थोड़ी थोड़ी देर में चेक करते रहना है कि आपका मिक्सचर सेट हुआ है या नहीं। जब यह पूरी तरीके से सेट हो जाएगा तब आपको इसे फ्रिज में से बाहर निकालना है। ये देखिए, हमने इसको क्लिंग रैप से रैप कर दिया है। अब मैं इसको रखूँगी फ्रिज में सेट होने के लिए। जब सेट हो जाएगा तब मैं इसे TRUFFLE बनाकर तैयार करूँगी। सेट होने तक मैं इतने दूसरे फ्लेवर का मिक्सचर रेडी करूँगी। अब मैं कॉफ़ी CARAMEL ट्रफल बनाकर तैयार करूँगी। इसके लिए मैं सबसे पहले ले रही हूँ liquid glucose. अगर आपको लगता है कि TRUFFLE बनाने के लिए liquid glucose आसानी से मिक्स नहीं हो रहा है तो आपको अपने liquid glucose को सबसे पहले बाउल में डालना है। यहाँ पर मैंने एक छोटी चम्मच liquid glucose लिया है। liquid glucose को चारों तरफ को फैला लेना इस तरीके से बाउल में। liquid glucose को हल्का हल्का फैलाने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच Amul cream.
एक बड़ा चम्मच Amul cream डालने के बाद मैंने एक बड़ा चम्मच Amul cream और ले लिया है। यहाँ पर आपको कुल मिलाकर दो बड़े चम्मच Amul cream लेने हैं। एक छोटी चम्मच रूम टेम्परेचर पर melt cocoa butter. Cocoa butter से TRUFFLE का फ्लेवर रिच हो जाता है। आप इसको स्किप करके amul butter ले सकते हैं। इसके बाद मैं ले रही हूँ एक छोटी चम्मच कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर आप कोई भी ब्रांड की ले सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ पर मैं नेस्कैफ़े ब्रांड की कॉफ़ी पाउडर यूज कर रही हूँ। कॉफ़ी पाउडर को करना है क्रीम के साथ अच्छे तरीके से मिक्स। जब तक आपकी कॉफ़ी पाउडर अच्छे तरीके से घुल नहीं जाती तब तक इसको मिक्स करते रहना है। मिक्स करते करते कॉफ़ी अपना कलर पूरी तरीके से छोड़ देगा, तब तक इसको मिक्स करना है। ये देखिए, थोड़ी देर मिक्स करने के बाद कॉफ़ी ने अपना पूरी तरीके से कलर छोड़ दिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कैरामल सॉस। यहाँ पर आपको आधा बड़ा चम्मच कैरामल सॉस या सिरप डालनी है। ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। ये देखिए, मार्केट में इस टाइप की कैरामल सॉस या सिरप आती है। ये आपको हर साइज में मिल जाएगी। छोटा या बड़ा पैक आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बटर स्कॉच के दाने। एक बड़ा चम्मच बटर स्कॉच के दानों को क्रश करके डालना है। बटर स्कॉच के दाने जहाँ पर केक बनाने का सामान मिलता है वहाँ पर आसानी से मिल जाएंगे। ये देखिए, मार्केट में या फिर ऑनलाइन आपको इस टाइप के बटर स्कॉच के दाने देखने को मिलेंगे। इनको क्रश करके आपको एक बड़ा चम्मच बटर स्कॉच के दाने लेने हैं। आधी छोटी चम्मच वनीला एसेंस लेना है। अगर आपको इसके फ्लेवर को और भी ज़्यादा सुपर बनाना है तो आपको लेना है caramel essence. Caramel essence optional में आप इसको स्किप कर सकते हैं। मैं इसमें एक आठवां छोटी चम्मच कैरामल एसेंस डाल रही हूँ। ये सब डालने के बाद इन सबको करना है आपस में अच्छे तरीके से मिक्स। कॉफ़ी CARAMEL TRUFFLE खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। इसका टेस्ट आपको बहुत ही ज़्यादा औसम लगने वाला है। इन सबके मिक्स हो जाने के बाद मैं ले रही हूँ रूम टेम्परेचर पर मेल्ट डार्क चॉकलेट। आधा cup melt dark compound chocolate लेनी है। अगर आपको ज़्यादा डार्क चॉकलेट फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप इसमें एक चौथाई कप डार्क चॉकलेट और एक चौथाई कप मिल्क चॉकलेट डाल सकते हैं। दोनों चॉकलेट को मेल्ट करके रूम टेम्परेचर पर डालना है। डार्क चॉकलेट को करना है मिक्सचर के साथ अच्छे तरीके से मिक्स। जैसे जैसे चॉकलेट मिक्स होती जाएगी मिक्सचर गाढ़ा होता जाएगा। मिक्स हो जाने के बाद मैं इसको फिर क्लिंग रैप करूँगी। मिक्सिंग हो गई है। अब मैं इसको कर रही हूँ क्लिंग रैप। क्लिंग रैप या फॉइल पेपर, इन दोनों में से किसी एक से आपको इसे कवर करना है। बस यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है, मिक्सचर से टच करते हुए आपको इसको कवर करना है। कवर करते हुए अगर इसमें थोड़ी बहुत हवा रह गई तो यह कड़क हो जाएगा, इसलिए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि हवा नहीं रहनी चाहिए इसमें। ये देखिए, क्लिंग रैप से मैंने इसको कवर कर दिया है। इसको भी मैं सेट होने के लिए फ्रिज में रखूँगी। सेट होने में टाइम कम या ज़्यादा हो सकता है। सेट हो जाने के बाद इसके TRUFFLE बनाकर तैयार करने हैं। मिक्सचर के सेट हो जाने के बाद तब मैं आपको दिखाती हूँ। सभी मिक्सचर के सेट होने तक मैं इतने टेंगी ऑरेंज TRUFFLE बनाकर तैयार करूँगी। सबसे पहले मैं ले रही हूँ एक छोटी चम्मच liquid glucose.
यहाँ पर मैं जितने भी फ्लेवर के TRUFFLE बनाकर तैयार कर रही हूँ, उसके लिए यहाँ पर मैंने Homemade liquid glucose लिया है। liquid glucose को हल्का हल्का सा चारों तरफ़ को मैं फैला दूँगी। यह मैं आपको दिखाने के लिए कर रही हूँ, जिससे liquid glucose और भी जल्दी मिक्स हो जाए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच Amul cream. एक बड़ा चम्मच Amul cream लेने के बाद मैं एक बड़ा चम्मच Amul cream और ले रही हूँ। यहाँ पर आपको दो बड़े चम्मच Amul cream लेनी है। liquid glucose को कर रही हूँ Amul cream के साथ अच्छी तरीके से मिक्स। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच melt cocoa butter. Cocoa butter से आपके TRUFFLE का फ्लेवर और भी ज़्यादा यूनिक हो जाएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ ORANGE Crush, एक बड़ा चम्मच और एक छोटी चम्मच ORANGE Crush डालूँगी। ORANGE Crush आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। यहाँ पर आपको कुल मिलाकर एक बड़ा चम्मच और एक छोटी चम्मच ORANGE Crush लेना है। इसके बाद मैं ले रही हूँ एक बड़ा चम्मच ऑरेंज पील। ऑरेंज पील आपको मार्केट में या फिर ऑनलाइन आसानी से मिल जाएगी। ये देखिए, यहाँ पर मैंने ड्राई ऑरेंज लिया है, उसके जो छिलका था उसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर दिया था। अलग से ऑरेंज पील का पैकेट आता है, आप उसको भी ले सकते हैं। हल्का सा टेंगी फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक आठवां छोटी चम्मच का आधा भाग सिट्रिक एसिड, यानी कि यहाँ पर आपको एक चुटकी सिट्रिक एसिड डालना है। मैं इसमें डाल रही हूँ ऑरेंज इमल्सन। आप यहाँ पर ऑरेंज इमल्सन को स्किप करके ऑरेंज एसेंस और ऑरेंज कलर ले सकते हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच के करीब आपको ऑरेंज इमल्सन लेना है। अगर आप ऑरेंज एसेंस और कलर अलग अलग से ले रहे हैं तो आपको यहाँ पर एक आठवां छोटी चम्मच एसेंस लेना है और एक से दो ड्रॉप ऑरेंज कलर की लेनी है। मैं यहाँ पर इमल्सन यूज़ कर रही हूँ। इमल्सन में कलर और एसेंस दोनों होते हैं। यह मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पर ऑरेंज इमल्सन ले रही हूँ। आप यहाँ पर ऑरेंज इमल्सन को स्किप करके सिर्फ़ ऑरेंज एसेंस भी ले सकते हैं। अगर आप घर के लिए बना रहे हैं तो ऑरेंज एसेंस ही काफ़ी है, कलर डालने की आवश्यकता नहीं है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप डार्क चॉकलेट। यहाँ पर आपको चॉकलेट को मेल्ट करके रूम टेम्परेचर पर आधा कप डार्क कंपाउंड चॉकलेट लेनी है। दोस्तों, डार्क चॉकलेट थोड़ी सी कड़वी होती है। डार्क चॉकलेट की कड़वाहट को कम करने के लिए आप यहाँ पर एक चौथाई कप मिल्क चॉकलेट और एक चौथाई कप डार्क चॉकलेट ले सकते हैं। दोनों चॉकलेट को मेल्ट करके रूम टेम्परेचर पर लेना है। अब मैं इन दोनों को करूँगी आपस में मिक्स। इतने सारे फ्लेवर बनाने के बाद आप अपना खुद का न्यू फ्लेवर भी बना सकते हैं TRUFFLE बनाने के लिए। न्यू न्यू फ्लेवर के साथ आप बहुत सारे वेरिएशन कर सकते हैं। मिक्स हो जाने के बाद यहाँ पर हमारा tangy orange truffle mixture ready हो गया। इसको मैं करूँगी क्लिंग रैप। क्लिंग रैप से कवर करके इसको भी मैं फ्रिज में सेट होने के लिए रखूँगी। मिक्सचर की टॉप लेयर को ऊपर से पूरी तरीके से छुआते हुए मैं इसको रैप कर रही हूँ। क्लिंग रैप करके मैं इसको फ्रिज में सेट होने के लिए रखूँगी। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान में रखनी है, कोई चॉकलेट फ्रिज में रखने के बाद जल्दी सेट हो जाती है और किसी को टाइम लगता है। white chocolate से बने TRUFFLE जो होते हैं वह देर से सेट होते हैं और डार्क और मिल्क चॉकलेट के बने हुए TRUFFLE का मिक्सचर जल्दी सेट हो जाता है। इसलिए आपको अपने इस मिक्सचर को फ्रिज में रखने के बाद आधा घंटे के बाद थोड़ी थोड़ी देर में चेक करते रहना है कि आपका मिक्सचर सेट हुआ या नहीं।
मैंने इसको भी क्लिंग रैप कर दिया है। अब मैं इसको भी फ्रिज में रख रही हूँ सेट होने के लिए। सेट हो जाने के बाद मैं इन सब के TRUFFLE बनाकर तैयार करूँगी। ये देखिए, हमने STRAWBERRY TRUFFLE मिक्सचर को फ्रिज में सेट होने के लिए रखा था। यह पूरी तरीके से सेट हो गया है। सेट हो जाने के बाद क्लिंग रैप को हटा देना है। अब मैं इस मिक्सचर से एक साइज़ की बॉल्स बनाकर तैयार करूँगी। बॉल्स बनाने के लिए मैं ले रही हूँ वन टेबल स्पून। आपकी स्पून कटोरी नुमा होनी चाहिए, तभी आपकी बॉल्स एक साइज़ की बनकर तैयार होएगी। अगर आपको लग रहा है कि आपका TRUFFLE का मिक्सचर बहुत ज़्यादा सेट हो गया है तो आप इसको थोड़ी देर के लिए बाहर रखकर छोड़ दें। थोड़ी देर बाहर रखने से ये सॉफ्ट हो जाएगा। बॉल्स बनाते समय आपको अपना मिक्सचर लूज लग रहा है तो आपको इसे फिर से थोड़ी देर के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रखना है। ये देखिए, आपको इस तरीके से मिक्सचर से बॉल्स बनाकर तैयार करनी है। बॉल्स को मैं रख रही हूँ एक प्लेट में। इसी तरीके से मैं पूरे मिक्सचर्स की बॉल्स बनाकर तैयार करूँगी। अगर आप गर्मी के मौसम में ट्रफल्स बनाकर तैयार कर रहे हैं तो आपको एसी रूम में मिक्सचर से बॉल्स बनाकर तैयार करनी है, या फिर आपको अपने इस बाउल को बर्फ़ के ऊपर रखना है, जिससे कि आपका मिक्सचर फ्रिज में निकालने के बाद जल्दी से मेल्ट ना हो। आप मिक्सचर से आसानी से बॉल्स बनाकर तैयार कर सकें, क्योंकि गर्मी के मौसम में हमारे हाथ गर्म होते हैं, चॉकलेट हाथों के टच में आकर के मेल्ट होनी शुरू हो जाती है। इसी तरीके से मैं पूरे मिक्सचर से बॉल्स बनाकर तब आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने पूरे मिक्सचर से बॉल्स बनाकर तैयार कर दिए। इस मिक्सचर से आपके छः से सात बॉल्स बनकर तैयार होंगे। बॉल्स का साइज़ आपको अपने टेस्ट के हिसाब से छोटा बड़ा कैसा भी रख सकते हैं। अब मैं TRUFFLE के ऊपर गार्निशिंग करने के लिए ले रही हूँ राइस क्रिस्प। मैं इसमें डाल रही हूँ चॉप्ड करके cranberry. एक से दो बड़े चम्मच cranberry लेनी है। cranberry को राइस क्रिस्प के साथ करना है मिक्स। मिक्स करने के बाद अब मैं TRUFFLE के ऊपर इसकी गार्निशिंग करूँगी। गार्निशिंग करने से पहले आपके राइस क्रिस्प क्रिस्पी होने चाहिए, सोगी नहीं होने चाहिए। अगर आपको अपने राइस क्रिस्प मुलायम लग रहे हैं, सॉफ्ट लग रहे हैं, तो आपको इन्हें हल्का सा रोस्ट कर लेना है। उसके बाद ही गार्निशिंग करनी है। cranberry और राइस क्रिस्प के आपस में मिक्स हो जाने के बाद अब मैं इस बॉल्स के ऊपर लगा रही हूँ इन दोनों को। बॉल्स को चारों तरफ़ को घुमाते हुए इसकी गार्निशिंग करनी है। गार्निशिंग करने के बाद यहाँ पर आपका पूरी तरीके से TRUFFLE रेडी हो जाएगा। ये देखिए, हमने इसकी गार्निशिंग कर दी है। यहाँ पर हमारा STRAWBERRY ट्रफल्स रेडी हो गया है। सुंदर सी गार्निशिंग के साथ स्ट्रॉबेरी ट्रफल्स देखने में यम, खाने में बहुत ज़्यादा यमी है। इसी तरीके से मैं सभी बॉल्स के ऊपर गार्निशिंग करूँगी और स्ट्रॉबेरी ट्रफल्स बनाकर तैयार करूँगी। गार्निशिंग आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग किसी भी चीज़ से कर सकते हैं, यहाँ पर आपकी चॉइस है। ये देखिए, हमने सभी बॉल्स के ऊपर गार्निशिंग कर दी है। यहाँ पर हमारे स्ट्रॉबेरी ट्रफल्स रेडी हो गए हैं। स्ट्रॉबेरी की तरह आप कोई से भी फ्लेवर्स के ट्रफल्स बनाकर तैयार कर सकते हैं। स्ट्रॉबेरी ट्रफल्स हमारे यहाँ पर बनकर तैयार हो गए हैं। अब मैं दूसरे फ्लेवर्स के ट्रफल्स बनाकर तैयार करूँगी।
ये देखिए Nutella hazelnut truffle mixture fridge में रखने के बाद सेट हो गया। इसके ऊपर से मैं हटा रही हूँ क्लिंग रैप को। अगर आप इस तरीके की स्पून लेते हैं तो आपके TRUFFLE बनकर तैयार नहीं होंगे। ये देखिए चॉकलेट ठीक से कट नहीं रही है, इसलिए आपको गोल गोल बॉल्स बनाने के लिए कटोरी नुमा चम्मच लेनी है, उसी से आपके TRUFFLE बॉल्स बनकर तैयार होंगे। अब मैं इस मिक्सचर से भी TRUFFLE बॉल्स बनाकर तैयार करूँगी। मिक्सचर को हाथ में लेकर के गोल गोल घुमाना है और आपके बॉल्स बनकर तैयार हो जाएंगे। जिस तरीके से हमने Nutella hazelnut truffle mixture ready किया, उसी तरीके से आप पीनट TRUFFLE भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। नटेला की जगह आपको पीनट बटर लेना है और साथ में पीनट्स के छोटे छोटे टुकड़े लेने हैं। ये देखिए इस तरीके से आपको Nutella hazelnut truffle balls बनाकर तैयार करने हैं। हमने पूरे मिक्सचर से Nutella hazelnut truffle balls बनाकर तैयार कर दिए। यहाँ पर आपके छः से सात बॉल्स बनकर तैयार होंगे। अब मैं इसके ऊपर गार्निशिंग करूंगी। गार्निशिंग करने के लिए मैं ले रही हूँ चॉप्ड करके हेजलनट्स। हेजलनट्स को स्किप करके आप काजू के छोटे छोटे टुकड़े या फिर बादाम के टुकड़े ले सकते हैं। TRUFFLE बॉल्स को गोल गोल घुमाते हुए इसकी हेजलनट्स के टुकड़ों से गार्निशिंग करनी है। गार्निशिंग करने के बाद यहाँ पर हमारा tasty tasty Nutella hazelnut truffle ready हो गया है। नटेला हेजलनट TRUFFLE खाने में बहुत ज़्यादा औसम होता है। एक बार बनाने के बाद इसे आप बार बार बनाना पसंद करोगे। इसी तरीके से मैं सभी बॉल्स के ऊपर हेजलनट्स के टुकड़े लगा करके ट्रफल्स बनाकर तैयार करूंगी। ये देखिए यहाँ पर हमारे पूरी तरीके से नटेला हेजलनट TRUFFLE गार्निशिंग के साथ बनकर तैयार हो गए हैं। देखने में ब्यूटीफुल और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। अब मैं इसको रख रही हूँ एक साइड में। अब मैं दूसरे फ्लेवर के ट्रफल्स बनाकर तैयार करूंगी। पीना कोलाडा TRUFFLE मिक्सचर जो फ्रिज में रखने के बाद सेट हो गया है, इसके ऊपर से मैं हटाऊंगी क्लिंग रैप को। आपको मिक्सचर के ऊपर से क्लिंग रैप तभी हटाना है जब आपका मिक्सचर पूरी तरीके से सेट हो जाए। मैं फिर से ले रही हूँ कटोरी नुमा स्पून और इससे बॉल्स बनाकर तैयार करूँगी। एक साइज की स्पून लेने से हमारे सभी ट्रफल्स एक साइज के बनकर तैयार होंगे। पीना कोलाडा ट्रफल्स खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। इस रेसिपी से आप दूसरे फ्लेवर के भी ट्रफल्स बनाकर तैयार कर सकते हैं। हाथों से गोल गोल घुमाते हुए आपको इस तरीके से TRUFFLE बॉल्स बनाकर तैयार करने हैं। पीना कोलाडा बॉल्स को प्लेट में रखकर मैं पूरे मिक्सचर से बॉल्स बनाकर तैयार करूंगी। ये देखिए यहाँ पर हमारे छः से सात पीना कोलाडा TRUFFLE बॉल्स बनकर तैयार हो गए हैं। अब मैं इसके ऊपर करूंगी गार्निशिंग। गार्निशिंग करने के लिए मैं ले रही हूँ desiccated coconut. White desiccated coconut में मैं मिला रही हूँ येलो कलर का डेसिकेटेड कोकोनट। ट्रफल्स हमारे यूनिक दिखाई दें इसलिए मैं यहाँ पर येलो कलर का डेसिकेटेड कोकोनट ले रही हूँ। इन दोनों को मिक्स करके मैं यहाँ पर इसकी गार्निशिंग करूँगी। येलो कलर का डेसिकेटेड कोकोनट आपको पान की शॉप पर या फिर इसको आप घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। डेसिकेटेड कोकोनट को घर पर कैसे कलरफुल किया जाता है ये मैं आपको वीडियो के लास्ट में दिखाने वाली हूँ। वीडियो के अंत तक बने रहेगा, सब डिटेल आपको पूरी तरीके से देखने को मिलेगी। TRUFFLE बॉल्स को गोल गोल घुमाते हुए इसके ऊपर लगाना है डेसिकेटेड कोकोनट।
ये देखिए गार्निशिंग करने के बाद यहाँ पर हमारा पूरी तरीके से पिना कोलाडा ट्रफल्स रेडी हो गया है। इसी तरीके से मैं सभी बॉल्स के ऊपर गार्निशिंग करूँगी और ट्रफल्स बनाकर तैयार करूँगी। सुंदर सी गार्निशिंग के साथ यहाँ पर हमारे पीना कोलाडा ट्रफल्स बनकर तैयार हो गए हैं। देखने में जितने ज़्यादा यम दिखाई देते हैं, खाने में भी उतने ही ज़्यादा टेस्टी हैं। अब मैं कॉफ़ी कैरामल ट्रफल्स बनाकर तैयार करूँगी। मिक्सचर सेट हो गया, इसके ऊपर से हटा रही हूँ क्लिंग रैप। स्पून से मैं इसकी एक साइज़ की बॉल्स बनाकर तैयार करूँगी। कॉफ़ी कैरामल ट्रफल्स में जो आपको क्रंची फ्लेवर देखने को मिलेगा, वह बहुत ज़्यादा औसम है। बटर स्कॉच के दानों से इसमें क्रंची फ्लेवर बहुत ही अच्छा बनकर आता है। गोल गोल घुमाते हुए आपको इस तरीके से TRUFFLE बॉल्स बनाकर तैयार करने हैं। इसी तरीके से मैं इस पूरे मिक्सचर से भी TRUFFLE बॉल्स बनाकर तैयार करूँगी। ये देखिए coffee caramel truffle balls ready हो गए। अब मैं इसकी करूँगी गार्निशिंग। गार्निशिंग करने के लिए यहाँ पर मैंने ब्राउन कलर के राइस क्रिस्प लिए हैं। मैं इसमें डालने वाली हूँ क्रस्ट करके बटर स्कॉच के दाने। एक से दो बड़े चम्मच बटर स्कॉच के दानों को क्रश करके इसमें मिक्स करना है। मिक्स करके आपको TRUFFLE बॉल्स के ऊपर चारों तरफ़ इसकी गार्निशिंग करनी है। गार्निशिंग करने के बाद आपको अपना कॉफ़ी कैरामल TRUFFLE बॉल्स इस टाइप का दिखाई देगा। इसी तरीके से मैं सभी बॉल्स के ऊपर गार्निशिंग करूँगी। गार्निशिंग आप कैसे भी कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। ये देखिए यहाँ पर हमारे कॉफ़ी कैरामल ट्रफल्स बनकर तैयार हो गए हैं। देखने में जितने ज़्यादा डिलीशियस दिखाई देते हैं, खाने में भी उतने ही ज़्यादा डिलीशियस है। अब मैं सबसे लास्ट वाले टेंगी ऑरेंज TRUFFLE मिक्सचर के बॉल्स बनाकर तैयार करूँगी। मिक्सचर सेट हो गया है, इसके ऊपर सेट आ रही हूँ क्लिंग रैप। स्पून से मैं एक साइज़ के सभी बॉल्स बनाकर तैयार करूँगी। बॉल्स आपको वैसे ही बनाने जैसे कि हमने और सभी मिक्सचर के बॉल्स बनाकर तैयार किए हैं। मिक्सचर सेट हो जाने के बाद आपका मिक्सचर न तो बहुत ज़्यादा लूज होना चाहिए और नहीं बहुत ज़्यादा हार्ड होना चाहिए, तभी आपकी स्मूथ कंसिस्टेंसी के साथ बॉल्स बनकर तैयार होंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको पूरे मिक्सचर से TRUFFLE बॉल्स बनाकर तैयार करने हैं। यहाँ पर हमारे टेंगी TRUFFLE बॉल्स बनकर तैयार हो गए हैं। अब मैं इसकी करूँगी गार्निशिंग। अगर आप बहुत ज़्यादा गर्मी के मौसम में TRUFFLE बॉल्स बना रहे हैं, आपके बॉल्स लूज हो गए तो आप इसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दें। हल्का सा सेट हो जाने के बाद तब इसकी गार्निशिंग करें। अब मैं ले रही हूँ ऑरेंज कलर का डेसिकेटेड कोकोनट। ऑरेंज कलर के डेसिकेटेड कोकोनट से मैं इसकी गार्निशिंग कर रही हूँ। मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में दिखाने वाली हूँ कि आप डेसिकेटेड कोकोनट को किस तरीके से कलरफुल कर सकते हैं और आप liquid glucose को घर पर कैसे बना सकते हैं। TRUFFLE बॉल्स के ऊपर डेसिकेटेड कोकोनट लगाने के बाद मैं इसी तरीके से सभी बॉल्स के ऊपर गार्निशिंग करूँगी। ये देखिए यहाँ पर हमारे टेंगी ऑरेंज ट्रफल्स बनकर तैयार हो गए हैं। इसको खाते समय आपको इसमें जो टेंगी फ्लेवर देखने को मिलेगा वह बहुत ज़्यादा औसम है। यहाँ पर हमारे सभी ट्रफल्स बनकर तैयार हो गए। अब मैं आपको इसकी पैकेजिंग बताऊँगी कि आप किस तरीके से पैकेजिंग करके आप इसको गिफ्ट में या फिर इसकी सेलिंग कर सकते हैं।
पैकेजिंग करने से पहले मैं इसकी सेल्फ लाइफ के बारे में आपको बता दूँ। गर्मी के मौसम में आपके ट्रफल्स फ्रिज से बाहर सात दिन और फ्रिज के अंदर बीस से पच्चीस दिन अच्छे बने रहेंगे। अगर आप इनको सर्दी के मौसम में बना रहे हैं तो ये आपके फ्रिज से बाहर पंद्रह दिन और फ्रिज के अंदर एक से डेढ़ महीने अच्छे बने रहेंगे। बारिश के मौसम में इनकी सेल्फ लाइफ कम हो जाती है। आप इन्हें फ्रिज से बाहर दो से तीन दिन और फ्रिज में दस से बारह दिन रख सकते हैं। TRUFFLE का प्राइस रखने के लिए TRUFFLE बनाने में जो खर्चा आता है उसको तीन से मल्टीप्लाई यानी कि गुणा करना है। मल्टीप्लाई करके आप इस तरीके से कोई से भी फ्लेवर में बने TRUFFLE का प्राइस रख सकते हैं। TRUFFLE की सुंदर सी पैकेजिंग करने के लिए आपको लेना है जेलेटिन पेपर। जेलेटिन पेपर के ऊपर रखना है आपको ट्रफल्स। जेलेटिन पेपर से या फिर और कोई से सुंदर से ट्रांसपेरेंट डिजाइनिंग पेपर से आप इसकी सुंदर सी पैकेजिंग कर सकते हैं। जेलेटिन पेपर को बांधने के लिए आप गोल्डन तार, डोरी, सुतली, रिबन कुछ भी ले सकते हैं। अगर आप अपने TRUFFLE को पैकेजिंग के साथ रखते हैं तो इसकी सेल्फ लाइफ और भी ज़्यादा हो जाएगी क्योंकि इसमें हवा पास नहीं होएगी। ये देखिए, इस तरीके से आप अपने TRUFFLE को पैक कर सकते हैं। जेलेटिन पेपर की तरह बहुत अलग अलग डिजाइन के पेपर आते हैं, आप कोई सा भी पेपर ले सकते हैं। जेलेटिन पेपर की जगह आप किलिंग रैप भी ले सकते हैं। किलिंग रैप से भी आप इसकी पैकेजिंग कर सकते हैं। किलिंग रैप से पैक करना बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है। किलिंग रैप से पैक करने के बाद आप इसके ऊपर कोई स्टिकर या फिर अपना कोई लोगो लगा सकते हैं। मेरे पास thank you का स्टिकर रखा है, मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ। इस तरीके से आप स्टिकर या फिर लोगो के साथ इसकी पैकेजिंग कर सकते हैं। किलिंग रैप से पैकेजिंग करने के बाद आप इन्हें पेपर लाइनर के अंदर भी रख सकते हैं इस तरीके से। ये देखिए, इस टाइप के कैविटी बॉक्स आते हैं, आप इसमें TRUFFLE को रख करके सुंदर सी पैकेजिंग कर सकते हैं। गूगल पर आपको सुंदर सुंदर सी पैकेजिंग देखने को मिल जाएगी, आप पैकेजिंग कैसे भी कर सकते हैं। डेसिकेटेड कोकोनट को कलरफुल कैसे बनाया जाता है अब मैं आपको बताने वाली हूँ। यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक चौथाई कप डेसिकेटेड कोकोनट। मैं यहाँ पर ऑरेंज कलर का डेसिकेटेड कोकोनट बना रही हूँ, इसलिए मैं डेसिकेटेड कोकोनट में डाल रही हूँ चार से पाँच ड्रॉप ऑरेंज जेल कलर की। अगर आपका ऑरेंज कलर लाइट है तो आपको इसमें दो चार ड्रॉप और डालनी है। कलर के साथ आपको डेसिकेटेड कोकोनट को करना है आपस में मिक्स। जैसे जैसे आप इसको मिक्स करोगे और हाथों से मसलते जाओगे तो ये डेसिकेटेड कोकोनट ऑरेंज कलर में बदल जाएगा। कोकोनट को कलरफुल करना आसान है। इस रेसिपी से आप कोई से भी डेसिकेटेड कोकोनट को कलरफुल कर सकते हैं। ये देखिए, थोड़ी देर मसलते मसलते हमारा डेसिकेटेड कोकोनट पूरी तरीके से ऑरेंज कलर में चेंज हो गया है। अगर आपको इसका कलर लाइट लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा कलर और डालें और मिक्स करें। कोकोनट का कलर लाइट डार्क आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखें। कोकोनट को कलरफुल करने के बाद आपको इसे आधा घंटे के लिए पंखे के नीचे रखना है। पंखे के नीचे सुखाने के बाद आपको इसे एयर टाइट कंटेनर में करके रखना है। इस तरीके से आप कोई से भी कलर का डेसिकेटेड कोकोनट बनाकर तैयार कर सकते हैं।
अब मैं घर पर बाज़ार जैसा liquid glucose बनाकर तैयार करूँगी। इसके लिए मैंने लिया है आधा कप दानेदार चीनी। इसमें आपको डालना है एक चौथाई कप पानी। जितनी आपने चीनी ली है उसका आधा पानी डालना है। मैं इसमें डाल रही हूँ आधा बड़ा चम्मच नींबू का रस, एक आठवां छोटी चम्मच नमक। इन सबको मिक्स करते हुए चीनी को घुलने देना है और इसमें एक उबाल आने देना है। इस समय मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई रखा है। ये देखिए, थोड़ी देर में इसमें एक उबाल आ गया है, चीनी अच्छे तरीके से घुल चुकी है। अब मैं कर रही हूँ गैस की फ्लेम को लो। मंदी आंच पर मैं इसको थोड़ी देर के लिए पकाऊँगी और इसकी एक मोटे तार की चाशनी बनाकर तैयार करूँगी। चाशनी को पकाते पकाते जब आपकी चाशनी में अच्छे से सफ़ेदी आ जाए तो समझिएगा कि आपका liquid glucose बनकर तैयार हो गया है। अभी आपको ये ट्रांसपेरेंट दिखाई दे रहा है, जैसे जैसे ये पकता जाएगा इसके ऊपर सफ़ेदी आती जाएगी। पकाते समय आपको इसकी थोड़ी थोड़ी देर में कंसिस्टेंसी को चेक करते रहना है। थोड़ी देर पकाने के बाद आप इसकी कंसिस्टेंसी को चेक करने के लिए इसे ठंडे पानी में भी डालकर देख सकते हैं। ये देखिए, यह भी पतला है, चाशनी पानी में फैल गई है। मैं इसको अभी और पकाऊंगी। फिंगर से भी आप इसकी कंसिस्टेंसी को चेक कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर आपको एक बारीक सा तार दिखाई दे रहा होगा। जैसे जैसे ये तार पकने के बाद मोटा हो जाएगा तो समझिएगा कि आपका liquid glucose बनकर तैयार हो गया है। थोड़ी देर और पकाने के बाद तब मैं आपको दिखाती हूँ। थोड़ी देर और पकाने के बाद ये देखिए, चाशनी पर सफ़ेदी आनी शुरू हो गई है। अब मैं इसकी कंसिस्टेंसी को चेक करूँगी। ये देखिए, एक तार की चाशनी काफ़ी मोटी हो गई है। इसका मतलब यहाँ पर हमारा liquid glucose बनकर तैयार हो गया है। एक तार के मोटा हो जाते ही मैं कर दूंगी गैस को बंद। मैं आपको चाशनी की कंसिस्टेंसी को ठंडे पानी में डालकर दिखाती हूँ। ये देखिए, पानी में डालने के बाद आपको चाशनी की ड्रॉप दिखाई दे रही होंगी। जब पानी के अंदर चाशनी की ड्रॉप बननी शुरू हो जाए तब समझिएगा कि आपका liquid glucose अच्छी तरीके से पक चुका है। इसे पकाने का सही टाइम मैं आपको नहीं बता सकती क्योंकि हर किसी की गैस की हीट कम या ज़्यादा होती है। परफेक्ट कंसिस्टेंसी बन जाने के बाद मैं इसको कर रही हूँ ठंडा करने के लिए एक बाउल में। बाउल में करके अब मैं इसको पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए रखूँगी। जब ये ठंडा हो जाएगा तब मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाऊंगी। ये देखिए, इसको रखे हुए तीन से चार घंटे हो गए हैं। liquid glucose पूरी तरीके से ठंडा हो गया है। ये देखिए, ये बाउल में से भी नहीं गिर रहा है। हाथों को गीला करके तब मैं आपको liquid glucose को हाथ में लेकर दिखाती हूँ। सूखे हाथों में liquid glucose आपके हाथों पर चिपक जाएगा। हमारी इस रेसिपी से आपका liquid glucose एकदम मार्केट जैसा बनकर तैयार होगा। ये देखिए, यहाँ पर आप liquid glucose की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कितनी ज़्यादा परफेक्ट है। अगर आपका liquid glucose हाथ में लेने के बाद बहुत ज़्यादा लूज है तो आपको इसे कुछ सेकंड के लिए और पकाना है, या फिर आपको लगता है कि आपका liquid glucose हाथ में नहीं आ रहा है, बहुत ज़्यादा टाइट हो गया है, तो आपको इसमें हल्का सा पानी डाल करके फिर से पकाना है।
जब आप लिक्विड glucose को एक या दो बार बनाओगे तो आप इसकी कंसिस्टेंसी को समझ जाओगे। लिक्विड glucose को कांच के कंटेनर में करके रूम टेम्परेचर पर लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। आपको हमारी लिक्विड glucose की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। लिक्विड glucose से हमने ड्रीम केक बनाकर तैयार किया था और भी बहुत सारी चीज़ें आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, आजकल बहुत सारी ऑनलाइन कुकिंग और बेकिंग क्लासेस देखने को मिलेगी, जिनको देखने के लिए आपको बहुत सारे रुपए खर्च करने होते हैं। वे सभी क्लासेस आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर एकदम फ्री देख सकते हैं। इन सभी क्लासेस को देखने के लिए आपको रुपए पैसे खर्च करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। दोस्तों, आपको TRUFFLE की क्लास में अलग अलग फ्लेवर से बने TRUFFLE की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसी तरीके से मैं आने वाली और भी वीडियो में अलग अलग फ्लेवर से TRUFFLE कैसे बनाए जाते हैं उन सब की रेसिपियाँ शेयर करने वाली हूँ। अलग अलग फ्लेवर से ट्रफल्स की रेसिपी को देखने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपको हमारे अलग अलग फ्लेवर से बने ट्रफल्स की रेसिपी पसंद आई है तो रेसिपी को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। और भी न्यू फ्लेवर से बने TRUFFLE की रेसिपी के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे। नमस्कार दोस्तों, बाय बाय।